दोस्तों स्वागत है आपके अपने YouTube channel target CivilServices में। तो दोस्तों आज है इकतीस मई। इकतीस मई से जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन बनेंगे सारे क्वेश्चन इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों कल के क्वेश्चन के साथ। आपसे पूछा गया था क्वेश्चन कि वैज्ञानिकों ने हाल ही में यूरेनियम का सबसे हल्का रूप कौन सा बनाया है? तो ये कौन सा बनाया है दोस्तों? ये बनाया है यूरेनियम 214। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। तो वैज्ञानिकों ने हाल ही में यूरेनियम का सबसे हल्का रूप बनाया है जिसको नाम दिया है यूरेनियम 214। और जो यूरेनियम होता है वो चमकदार श्वेत रंग की धातु है और इसका जो प्रतीक चिन्ह है वो कैपिटल यू है। परमाणु संख्या की बात करूं तो ये बयानबे और परमाणु भार दो सौ अड़तीस है, ये भी आपको याद रखना है। अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों कल के क्वेश्चन का रिवीजन। पहला क्वेश्चन है कि किस फुटबॉल क्लब ने यूरोपा लीग फुटबॉल टूर्नामेंट 2021 का खिताब अपने नाम किया है? तो ये खिताब अपने नाम किया है विलारियल ने। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने ऑनलाइन व्यापक पोर्टल आकांक्षा को लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है कर्नाटक राज्य ने। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। और दोस्तों अभी तक आपने वीडियो लेक्चर को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दे, शेयर कर दे। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश की महिला ने एवरेस्ट पर सबसे तेज चढ़ाई करने का रिकॉर्ड बनाया है? तो ये रिकॉर्ड बनाया है हांगकांग की महिला ने। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। अगला क्वेश्चन है कि रुडोल्फ we Schindler पुरस्कार जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं डॉक्टर डी नागेश्वर रेड्डी। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन वन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो भारतीय वायुसेना की प्रथम महिला उड़ान परीक्षण इंजीनियर कौन बनी है? तो ये बन गई है आश्रिता वी ओलेटी। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में global annual to decadal climate report 2021 इस रिपोर्ट को किसने जारी किया है? तो रिपोर्ट को जारी किया है विश्व मौसम विज्ञान संगठन ने। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। क्वेश्चन की 28 मई 2021 को किसे एनी अंतर्राष्ट्रीय अवार्ड 2020 से सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई है? तो ये सम्मानित किया जाएगा दोस्तों सी एन आर राव को। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। अगला क्वेश्चन है कि किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य के जिलों में उचित देखरेख के लिए अभिभावक मंत्रियों को नियुक्त किया है? तो ये नियुक्त किया है असम राज्य की सरकार ने। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रतिवर्ष वर्ल्ड हंगर डे कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 28 मई को। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में संयुक्त अरब अमीरात का गोल्डन वीजा पाने वाले पहले इंडियन एक्टर कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं संजय दत्त। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन फोर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो 26 मई 2021 को फ्रांस में स्थित दुनिया के सबसे बड़े म्यूजियम लूवर म्यूजियम की पहली महिला अध्यक्ष और निदेशक किसे बनाया गया है? तो ये बनाया है दोस्तों लॉरेंस डेस कार्स को। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू।
अगला क्वेश्चन है कि सामाजिक विज्ञान के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए अमर्त्य सेन को प्रिंसेस ऑफ ऑस्टूरियस अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है। यह किस देश का सर्वोच्च सम्मान है? तो ये सर्वोच्च सम्मान है दोस्तों स्पेन का। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। और रिवीजन का लास्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में बशर अल असद किस देश के लगातार चौथी बार राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो ये चुने गए हैं दोस्तों सीरिया के। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज के करंट अफेयर्स। तो पहला क्वेश्चन है कि जो बाइडन ने निम्न में से किस भारतवंशी को अमेरिका और विदेश वाणिज्य विभाग का महानिदेशक नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया है दोस्तों अरुण वेंकट रमन को। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। और आप देख सकते हैं दोस्तों ये है अरुण वेंकट रमन, जिन्हें हाल ही में, में अमेरिका और विदेश वाणिज्य विभाग का महानिदेशक मतलब डीजी नियुक्त किया गया है। तो यहाँ पे दोस्तों हम बात कर लेते हैं अमेरिका की। तो अमेरिका उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। अमेरिका की राजधानी की बात करें तो ये वाशिंगटन डीसी है और इसकी जो करेंसी है वो अमेरिकी डॉलर है। तो अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति बने थे वो जो बाइडन है और ये है दोस्तों जो बाइडन। और अमेरिका की जो उपराष्ट्रपति है वो कमला हैरिस है और ये आप देख सकते हो दोस्तों ये है कमला हैरिस। तो याद रखना है दोस्तों वाणिज्य विभाग के जो महानिदेशक है वो बने हैं अरुण वेंकट रमन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि किस राज्य की सरकार ने लक्ष्मी भंडार योजना को शुरू किया है? तो ये शुरू किया है पश्चिम बंगाल राज्य की सरकार ने। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन वन। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि जो लक्ष्मी भंडार योजना है इसके तहत क्या किया जाएगा। तो इस परियोजना के तहत गरीब परिवार में ऐसी महिला जो घर की मुखिया है उनको पाँच सौ रुपये प्रति महीना भत्ता दिया जाएगा और अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति की महिलाओं को एक हजार रुपये प्रति महीना का भत्ता दिया जाएगा ताकि अर्थव्यवस्था को और मजबूत किया जा सके। तो याद रखना है दोस्तों कि पश्चिम बंगाल राज्य की सरकार ने लक्ष्मी भंडार योजना को शुरू किया है। पश्चिम बंगाल राज्य के हम मुख्यमंत्री की बात करें तो ये कौन है? ममता बनर्जी है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस केंद्रीय मंत्रालय ने युवा prime minister scheme for mentoring young authors launch किया है? तो ये लॉन्च किया है दोस्तों शिक्षा मंत्रालय ने। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन वन। और वर्तमान में जो शिक्षा मंत्री है, केंद्रीय शिक्षा मंत्री, वो कौन है? इसका जवाब आपको कमेंट में देना है। क्वेश्चन है कि हाल ही में किस सैन्य संगठन ने अटलांटिक, यूरोप और काला सागर क्षेत्र में steadfast defender 21 war games सैन्य अभ्यास को शुरू किया है? तो ये शुरू किया है दोस्तों नाटो ने। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर।
तो यहाँ पे दोस्तों बात हो रही है नाटो की, मतलब नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन की, जिसकी स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को की गई है। इसका मुख्यालय ब्रुसेल्स बेल्जियम में स्थित है। सदस्य देश की बात करूँ तो ये 30 है और नाटो के जो महासचिव है जेंस स्टोल्टेनबर्ग है, ये आपको याद रखना है। और दोस्तों जो नाटो मिलिट्री कमेटी है उनके चेयरमैन कौन है, तो ये स्टुअर्ट पीच है। ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गोवा स्थापना दिवस कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है दोस्तों 30 मई को। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1। तो दोस्तों गोवा की जो स्थापना है वो 30 मई उन्नीस सौ सतासी को की गई थी। तो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं गोवा राज्य की। गोवा जिसकी राजधानी पणजी है, यहाँ के वर्तमान में जो मुख्यमंत्री है वो प्रमोद सावंत है और जो गवर्नर है वो सुनील अरोड़ा है और मुख्य न्यायाधीश दोस्तों दीपंकर दत्ता है। गोवा के दो पड़ोसी राज्य है वो कौन-कौन से हैं, तो ये महाराष्ट्र और कर्नाटक है। गोवा की लोकसभा सीट की बात करें तो ये दो, राज्यसभा सीट एक और विधानसभा सीट 40 है। गोवा क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य है, ये आपको याद रखना है। और 19 दिसंबर को हर साल गोवा मुक्ति दिवस मनाया जाता है और हर साल 30 मई को गोवा स्थापना दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो ये दोनों पॉइंट है दोस्तों जो आपको याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन है कि देश के नए वाणिज्य सचिव कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं बी वी आर सुब्रमण्यम. तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1। और ये है दोस्तों बी वी आर सुब्रमण्यम, जिन्हें हाल ही में देश के नए वाणिज्य सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। तो बी वी आर सुब्रमण्यम को मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स में सचिव बनाया गया है। बी वी आर सुब्रमण्यम 30 जून 2021 से पद पर नियुक्त हो गए और वे अनुपम बधावन का स्थान ले गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में एनआईए के महानिदेशक के रूप में अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है दोस्तों कुलदीप सिंह को। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2। और ये है दोस्तों कुलदीप सिंह, जिन्हें एनआईए के महानिदेशक के रूप में अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। तो दोस्तों एनआईए प्रमुख का जो अतिरिक्त प्रभार है वो कौन संभालने वाले हैं? सीआरपीएफ डीजी कुलदीप सिंह। ये किसकी जगह लेने वाले हैं? ये लेने वाले हैं वाईसी मोदी की। यहाँ पे हम बात करें नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की, जिसकी स्थापना 2009 में की गई थी और इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो ये न्यू दिल्ली में स्थित है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है कि इंडियन प्रीमियर लीग 2021 के शेष के शेष मैच किस देश में खेले जाएंगे? तो ये खेले जाएंगे दोस्तों संयुक्त अरब अमीरात में, मतलब यूएई में खेले जाएंगे। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन 4। तो दोस्तों 2021 में आईपीएल का चौदहवां संस्करण का आयोजन भारत में किया जा रहा था, लेकिन कुछ मैच के बाद कोविड नाइन्टीन के बढ़ते केस के कारण मैच स्थगित कर दिए गए थे। अब ये यूएई में, मतलब यूएई देश में शेष मैच खेले जाएंगे।
तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो आईपीएल का पहला संस्करण था वो 2008 में खेला गया था और 2020 में आईपीएल का जो तेरहवां संस्करण है वो यूएई देश में ही खेला गया था। और आईपीएल 2020 में विजेता टीम रही थी मुंबई इंडियंस, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है कि प्रतिवर्ष विश्व तंबाकू दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है दोस्तों 31 मई को। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4। तो विश्व तंबाकू दिवस प्रत्येक वर्ष 31 मई को मनाया जाता है। और इस वर्ष की हम थीम की बात करें तो ये है दोस्तों कमिट टू क्वाइट, मतलब छोड़ने के लिए प्रतिबद्ध। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो तंबाकू होता है, मतलब सिगरेट की यहाँ पे बात करूं, इसमें ऐसा कौन सा पदार्थ होता है जो हमें प्रभावित करता है? तो इसमें होता है दोस्तों निकोटीन। ये आपको याद रखना है कि सिगरेट में निकोटीन होता है जो हमें प्रभावित करता है। और आज का जो लास्ट क्वेश्चन है वो देख लेते हैं। तो हाल ही में किस राज्य की सरकार ने मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना की घोषणा की है? तो ये शुरुआत की है दोस्तों उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार ने। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बाल सेवा योजना की घोषणा की है। कोरोना संक्रमण काल में अनाथ हुए बच्चों का भविष्य बेहतर बनाने की जिम्मेदारी अब उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार ने ले ली है। मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना के तहत सरकार केयर टेकर को अनाथ बच्चों की देखभाल के लिए चार हजार रुपये प्रति माह देगी। तो इसकी शुरुआत उत्तर प्रदेश राज्य ने की है। तो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश राज्य की, जिसकी राजधानी लखनऊ है। यहाँ के वर्तमान में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ है और गवर्नर की बात करूँ तो ये आनंदीबेन पटेल है। उत्तर प्रदेश की लोकसभा सीट की बात करें तो ये 80, राज्यसभा सीट 31 और विधानसभा सीट 404 है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको याद रखने हैं। और आज का जो क्वेश्चन ऑफ द डे है आपके लिए कि कौन तय करता है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका सही जवाब आपको देना है। तो दोस्तों आज का वीडियो लेक्चर यहीं पर एंड होता है। अगर ये वीडियो लेक्चर आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर करें। Thank you so much guys for watching this video.